कि आई आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वेस्टन मुक्षित अग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैट्टिस करता हूं कभी लोग कॉमेंट्स कॉमेंट्स में लिखते कॉल करते पूछते रहते कि आपका हॉस्पिटल कहा है वहां किस तरह का हिलाज हो जाता है कितना समय लगता है यसे कभी सारे फ्रिक्वेंटली आस्क्वेस्टन से एफेक्यूस तो उसका एक वीडियो बना के लोगों को दे दे वहां उनका नाम अगरे पुरा लिख लेते हैं और वहां नाम लिखने पर लगता हुँआ को एक स्लिप दी जाती कि आपका नमबर अप्रॉजिमेटली कभ लगेगा तो उनको आनों है ता कि अपना नमबर भई आदे घंटे बाल एगंटे बात नमबर लगेंगा यदि यह उनने पहले appointment लिख उनकी तो फिर वह समय पे उनको भेजा जाता है कि तो मेरे तरफ यहांती है तो दॉक्टर तो मेरे साथ में तो तो उसको जहां की जाना है हमारे तिनों में से किस कि भी तरब तो उसको भाँव होना है जिसकी जुआ प्वाइट्मेंटमें history taking are you होता है मगर जब वो reception में आता है अपना नाम दर्श करता है तो उसको यह फाइल दी जाती है और यह जो फाइल है यह फाइल यासे हमारे hospital की फाइल है जिसमें हमारा नाम लिखा है हम तिनों लोग है फिर patient का नाम पता उसका उसकी उमर कितनी है, दिनांग क्या है और हमने इसके उपर भी लिखा है कि सब के लिए मानसिक स्वास्त्य और वेसन मुक्त भारत इसके लिए हम खड़े हैं, यह हमारा परपस है Like mental health for all and addiction free India फिर यह पेशन जब बैटता है, समझो टाइम है उसको तो यह उसको पढ़ने के लिए भी काफी हमने material इसमें दिया हुआ है, जैसा कि इसके लिए इसमें हमने लिखा है कि मानसिक बिमारी जो है, उसके कौन से कौन से लक्षन है, वो हमने दिये हुए और फर एक्जामपल इसमें लिखा है कि नीद नहीं आना, भूग या, सनान करने की इच्छा नहीं होना, फिर हमने इसमें लिखा है कि अक्यला बैठना, या किसे बात नहीं करना, खुद के साथ अपने आप बढ़बढ करना, या बात करना, लोगों के उपर शक करना, खुद दुखी रहना, या बार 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 रोना आना, खुद से खुद हसना, फिर मरने का डर, भी हाट अड़ाग आजाएंगा, मैं मर जाओंगा, ऐसा डर, पिर खुदकुशी की कोशिश करना, या खुदकुशी के बारे में विचार आना, बिना वज़ गुस्सा बहुत आना, और मार्पिट चालू करना लोगों को, कुछ भी छोटा सा कारण होगा, तो मार्पिट चालू करना, फिर चीजों की तोड़ फोड़ करना, या हाथ पर जो है उसको थर्थरा अड़ाना, या बहुत पसीना आना, जी घबराना, फिर दिमाग में अलग-अलग-अलग-अलग विचार आना, बार-बार-बार-बार विचार आना, लोग अपने बारे में चर्चा कर रहे लोग अपने बारे में बोल रहे हैं ऐसा लाइटनिंग पेन होंडा जटका आना और पेन हुजानाuesta फिर पुरानी यार्डाष अच्छे रहते ख़ेShea नजदिक की आदा कल पर सोखी वो कम हो जाना फिर दारू शराप गांजा ब्राउन शुगर चरस सिगरेट स्मोकर मतलब टोबय को ऐसे सब इसकी जो नशाह इसकी लथ जो है वो लगना फिर मैं जो कर रहा हूं वह हर बात जो है वह गलत है ऐसा लगना मतलब जो भी कृति में क बहुत बड़े-बड़े ख्याल आना बहुत बड़े-बड़े ख्याल आता है फिर ऐसा कुछ तभी आवास हो जाना कि कुछ तभी आ रहा कोई तो भी मेरे पीछे ऐसा लगना छोड़ी बात के उपर तनाव आना बोलने कैसा में confusion गुंग रहना बात्चीत नहीं करना दिमा कि एंटी हो गया वेकंट हो गया ऐसा लगना फिर लेंगिक समस्या जो है सेक समस्या है नपुन सा कत्व है लिंग में कट्रोता नहीं आना इच्छा नहीं होना मास्ट्रिबेशन का एडिक्षन है फिर यह बीमारी कि हाथ पर में बहुत कमजोरी आना और बड़े बड़े ऐसे गोले हाथ पर में ऐसा लगना पेट के विकार एसिडिटी गैस होना जलन होना पेट फुलना काम में आवाज सुने आना कोई भी नहीं हो तो भी कान में आव कहा है उनको भी आसा लगता है कि विसके उपर टिक्मार करते में हमारे पासमें अपर ने आव कोई पास हम दो वह हमत्षी हम उसका मतलब कोई टेस्ट हो करते हैं ऐसी को झारठ पड़ी तो जिसा एंस इलेक्ट्रों से फेलोग्राम करते फिर हम यह देखते है कि भई शराब के लिए शराब की लथ है उसके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट उसको जरुद रहती है आवर्शन एवर्शन धेरपी तो वह उसको देते है लेंगिक समस्य बपलर की टेस्ट फिर वेक्यूम आई की निया फिर पैपेवरिंगा एक्जेक्शन देके उसकी टेस्ट तो भी हम टेस्ट सेक्स बीमारी के लिए करते हैं फिर बच्चों के लिए कॉंसिलिंग पेरेंट्स का हमारे होता है आईक्यू टेस्टिंग या एंक्यू टेस्टिंग मतलब स्मूर्थी परिक्शन होता है फिर साइको थेरेपी और मनोविश्टलेशन लेक्शाइक एनलीसिस होता है बायो फिडिबैक उप्चारम करते हैं फिर हमारे यहां एक सुसाइड प्रिवेंशन सेंडर भी है कि जा हम स सिर्दर्थ के लिए स्पेशल क्लीनिक है एपिलेपसी क्लीनिक हमारे यहां है स्पेशल फिट के लोगों के लिए एपिलेपसी क्लीनिक है फिर शादिशोदा लोगों के लिए वाइवाइक सरमस्या जो रहती उसके लिए मार्गदर्शन और क्लीनिक है इलेक्ट्रो कनवल् फिर हमारे यहां brain feedback है brain feedback का वो भी एक instrument है RTMS का repetitive trans-cranial magnetic stimulation वो भी हमारे हैं तो ऐसे अलग अलग हमने यह file की उपर सब दिया हुआ है वह हमारे यहां consequence विमारी है और उसका consequence उप्चार हमारे यहां किया जाता है फिर हम लोग उनको क्या करते हैं हमारे यहां पूरा एक medicine लिखके देते है जब पेशेंट बैटे है तो हमने हमारे यहां एक और एक यह file में हमने और एक ऐसा leaflet डिया हुआ है handout है जिसमें पूरी बीमारी हों का मतलब संखिप्त वर्णन क्या होगा है कि बीमारी क्या होती उसका वर्णन क्या लक्षन है ताकि लोग यह पढ़ते हैं तो उनको और एक clear हो जाता है कि अपने को बीमारी कौन सी है और specifically doctor के पास में हमने क्या बोलना चाहिए तो यह जो है पिर पेष्ण को दाखिल करने की जरूरत है हस्पिटल में तो हम धाकिल को रहते हों और पिर नहीं पिना क्षच के विदना इस्तारों का इलाज करते हैं वाँ पिशन को रखते है और उनका इलाज करते हैं इससरा हमारा पुरा इलाज होता है साथ-8 दिन एवरेज पेशन का स्टे होता है विदाउट रिलेटिवस है तो एक महना बर रहता है पेशन स्पेशली उनको आकोला के बाहर चार किलोमेटर दूर यहां पेशली ऐसा एक जगह बनाए हुए कि जहां पेशन खेल सकते हैं कुछ सकते हैं टीवी देखते हैं उनको के बाद में पेशन घर पे चले जाता है तो इस तरह हमारा जो होस्पिटल है उसकी जानकर यह पेशन आने के बाद में पेशन अंत तक वह मैंने आपको दिया आपको और कुछ सवाल होंगे तो जरूर यहां नीचे कॉमेंट बास में लिखेगा हम आपका आपके सवालों का जवाब देंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थेंक यू वेरी मच